नमस्कार दोस्तों, एक puzzle है, एक पहेली है और एक फिजिक्स का क्वेश्चन भी है। पहेली यह है कि आपको कहा जा रहा है कि एक भालू है, एक बियर है जो एक 10 मीटर की ऊंचाई से नीचे की तरफ गिर रहा है। A bear falling from a height of 10 metre on the ground in the square root of the 2 seconds, मतलब इसको ऊपर से नीचे गिरने में रूट टू सेकेंड्स का टाइम लगा। ओके, तो आपको बताना है कि इस भालू का रंग क्या है। बोले यार सर ये भी कोई क्वेश्चन हुआ क्या, ये फिजिक्स का तो कोई क्वेश्चन है ही नहीं। तो एक भालू है जो 10 मीटर की ऊंचाई से गिर रहा है और उसको नीचे गिरने में रूट टू सेकंड्स लगे, तो इसका कलर क्या होगा आपसे पूछा जा रहा है। Luckily it didn't get hurt, इसको किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं हुआ है और आपको साइंटिफिकली प्रूव करना है। तो आइए देखते हैं फिजिक्स लगा के हम लोग इस पहेली को कैसे सॉल्व करते हैं। अब आपको दिया हुआ है कि फॉल कर रहा है। फॉल करने का मतलब होता है फ्री फॉल। कोई भी चीज, कोई भी ऑब्जेक्ट जब फ्री फॉल करता है बच्चों एच हाइट से, तो ऊपर से लेकर नीचे तक आने के लिए उसकी जो हाइट का टाइम के साथ रिलेशन होता है वो होता है हाफ जी टी स्क्वायर। तो मुझे क्वेश्चन में एच दिया हुआ है, मुझे क्वेश्चन में टाइम दिया हुआ है, तो मैं ग्रेविटी निकाल लूंगा और उसकी वैल्यू आएगी two H upon T square. Height जो है वो 10 मीटर है एंड जो टाइम है वो रूट टू सेकेंड्स दिया हुआ है। अगर मैं इसका स्क्वायर कर दूंगा तो 2 आ जाएगा मेरे पास में, इसको मैंने 2 लिख दिया एंड ग्रेविटी की वैल्यू आ गई मेरे पास में 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये जी की वैल्यू आ गई 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। और आप लोग जानते हैं कि ग्रेविटी की वैल्यू 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर आने का मतलब है this is the maximum value of G. और अगर मैं ग्रेविटी की बात करता हूं और अर्थ सरफेस पर बात करता हूं, तो मैं जानता हूं कि अगर ये हमारी प्यारी सी पृथ्वी है तो उस पृथ्वी के ऊपर जो सबसे ज्यादा ग्रेविटी होती है वो पोल्स पे होती है। पोल्स पे जो जी होता है वो मैक्सिमम होता है और इक्वेटर के ऊपर जो जी होता है वो मिनिमम होता है। तो क्योंकि मेरे को मैक्सिमम ग्रेविटी मिली है, तो मैक्सिमम ग्रेविटी मिलने का मतलब हुआ कि मैं पोल्स पर हूं और ये जो बियर है वो पोल्स पे गिर रहा है। और पोल्स पे जो बियर होते हैं बच्चों, ध्रुवों पे जो बियर होते हैं, उनका जो रंग होता है वो सफेद होता है। तो इसका मतलब बियर का जो कलर है वो वाइट है। ये एक बहुत ही फेमस puzzle है और जिसके अंदर जो उसको सुनते ही सबसे पहले हमको ऐसा लगता है कि यार ये भी कोई सवाल हुआ क्या, लेकिन this is a very good puzzle. तो आप लोग ध्यान रखना, जी की वैल्यू 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर आई है, जो मैक्सिमम वैल्यू आई है और वो पोल्स पर होती है, इसीलिए बियर का कलर वाइट है। Thank you so much, keep connected with arunprakashgaur.